So now Suzlon energy limited अब देखिए पैंतालीस रुपये नब्बे पैसे पर क्लोजिंग हुई है, पाँच परसेंट लोअर सर्किट पर क्लोजिंग हुई है। ऐसा क्या हो गया क्यू फोर में कि इतना बड़ा यहाँ पर डेंट पड़ता हुआ दिखा है। मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि जो तेजी सुजलॉन के अंदर हुई थी वो कर्ज खत्म होने की तेजी हुई थी, कर्ज खत्म हो चुका है और सुजलॉन का स्टॉक अब बिल्कुल डिपेंड हो चुका है क्वार्टरली नंबर्स पर। और क्वार्टरली नंबर्स पे हमें कंप्लीटली देखना होगा कि क्या बिगड़ा हुआ है ऐसा जो कि इतना मूड बिगाड़ दिया है स्टॉक के अंदर। तो एक अच्छी खबर है कि यहाँ पर अर्निंग की जो प्रेजेंटेशन है उसमें बताया गया है कि सुजलॉन का जो यहाँ पर आपका ऑर्डर बुक है वो अब तक की लार्जेस्ट एवर है। तीन पॉइंट तीन गीगावाट की यहाँ पर जो है ऑर्डर बुक इनके हाथ में लगी हुई है। और अभी हाल फिलहाल में आप देखेंगे तो चार सौ दो मेगावाट का यहाँ पर जो है ऑर्डर हाथ में लगा था जुनिपर ग्रीन एनर्जी की तरफ से। तो कंपनी का जो ऑर्डर बुक है वो अब तक ऑल टाइम हाई पर चल रहा है और आगे भी ऐसे ही यहाँ पर बढ़ता हुआ दिखेगा भी। लेकिन मार्केट को ऐसी क्या बात खटक गई है, जबकि आपका टोटल इनकम जो कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन और प्लस आपका अदर ऑपरेटिंग इनकम या कह सकते हैं अदर इनकम को जोड़कर यहाँ पर देखा जाता है तो आपके सामने ग्रो करता हुआ दिखा है। क्वार्टर दर क्वार्टर आपको जो है पंद्रह सौ सत्तर करोड़ से बढ़कर बाईस सौ सात करोड़ का यहाँ पर जो है टोटल इनकम आपको हाथ लगते हुए दिख रही है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर अगर आप देखेंगे तो सोलह सौ निन्यानवे ऑलमोस्ट सत्रह सौ करोड़ से बढ़कर बाईस सौ सात करोड़ से, तो कोई भी यहाँ पर कंप्लेन हम ये नहीं कर सकते रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से या फिर आप कह सकते हैं टोटल इनकम से आप कहें तो यहाँ पर कोई भी यहाँ पर जो है एक कंप्लेन नहीं है। बट अगर आप देखें जिस तरीके से यहाँ पर जो है आपका टोटल इनकम बढ़ी उस तरीके से आपका टोटल एक्सपेंसेस भी, खर्चे भी बढ़े हैं, लेकिन फिर भी ऐसा नहीं है कि खर्चे इतने बढ़ गए कि आपको लॉस में लाकर खड़ा कर दे। यहाँ पर एक एक्सेप्शनल आइटम जो है उसकी वजह से एक थोड़ा सा हमें कमी देखने को मिली है। यहाँ पर जो है आपके प्रॉफिटेबिलिटी में अगर आप कहें प्रॉफिट बिफोर टैक्स में या कह सकते हैं सत्ताईस करोड़ रुपए का यहाँ पर जो है एक्सेप्शनल आइटम है, जो कि यहाँ पर कटने के बाद जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है वो दो सौ बावन पॉइंट एटी सेवन करोड़ रुपए बचता है, जो कि क्वार्टर दर क्वार्टर अच्छा है, दो सौ तीन करोड़ से बढ़कर है। But year on year basis पर नाखुश कर दिया है, तीन सौ तेईस करोड़ से घटकर आपका दो सौ बावन करोड़ रुपए निकल के आया है। सो that ये एक थोड़ा सा एक दुखी वाली बात यहाँ पर कर दी है सुजलॉन की तरफ से, एक हाथ लगता हुआ दिखा है, क्वार्टर दर क्वार्टर बढ़ा है। बट इससे भी एक बड़ी बात है जो कि यहाँ पर समझ में आती है, जो कि यहाँ पर हम करेंगे लास्ट में। यहाँ पर अगर आप देखें तो जो आपका टैक्स काट कूट कर जो यहाँ पर बचता है, जबकि यहाँ पर टैक्स का यहाँ पर छूट मिली है, यहाँ पर कोई ऐसा नहीं है कि टैक्स कट गया है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो जो नेट प्रॉफिट आपका निकल के आया वो दो सौ चौवन करोड़ रुपए निकल के आया, जो कि क्वार्टर दर क्वार्टर आपका जो है दो सौ तीन करोड़ से बढ़कर है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर यहाँ पर जो है घटा हुआ है, जबकि ऑलरेडी हम आपसे बात कर चुके हैं कि यहाँ पर जो है आपका कर्ज जो है वो कम हो चुका है। अब कंपनी या कहें स्टॉक जो है वो फोकस करेगा नंबर्स पर। नंबर्स वैसे निकल के नहीं आ रहे हैं जो कि यहाँ पर जो है चाहिए थे। अगर आप देखें कर्ज खत्म हो गया है तो अच्छे नंबर्स का यहाँ पर यहाँ पर जो है हम एक एक्सपेक्टेशन रख रहे थे, लेकिन अच्छे नंबर्स नहीं आए।
इवन सत्ताईस करोड़ का भी अगर आप जोड़ देंगे तब भी यहाँ पर जो है आपका ईयर ऑन ईयर बेसिस पर नाखुश कर देता है स्टॉक। तो ये बात हमें समझ में आती है। जबकि ए बी बी इंडिया के अच्छे नंबर आए, सीमेंस के जो है वो अच्छे नंबर आए, मार्केट खुश है कैपिटल गुड कंपनियों से, लेकिन सुजलॉन का थोड़ा सा यहाँ पर एक ढीला रवैया रहा है। लेकिन कोई बात नहीं, कंपनी अभी अभी दिक्कतों से बाहर निकली है। अगर आप देखें तो अर्निंग पर शेयर क्या कह रहा है, आपका अर्निंग पर शेयर ये कह रहा है भैया कि यहाँ पर जो है पॉइंट नाइनटीन का ई पी एस बढ़ा है इस क्वार्टर में, जो कि क्वार्टर दर क्वार्टर आपका पंद्रह से पॉइंट फिफ्टीन से बढ़ा है, लेकिन year year on year basis पर आपका जो है वो पॉइंट ट्वेंटी फोर से डाउन है, आपका पॉइंट नाइनटीन का निकल कर आया है। अब अगर आप देखें सेगमेंट रेवेन्यू अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो विंड टरबाइन जनरेटर से आया है वो तो यहाँ पर एक हज़ार करोड़ से बढ़कर पंद्रह सौ करोड़ है, और फाउंड्री और फॉर्जिंग कर कर यहाँ पर जो है अठासी करोड़ से बढ़कर एक सौ अट्ठावन करोड़ हो गया, यानी कि ऑलमोस्ट डबल हो चुका है फाउंड्री एंड फॉर्जिंग का, ये भी आप देखिए। और पचास परसेंट का इजाफा यहाँ पर जो है आपका यहाँ पर विंड टरबाइन जनरेटर में। इसके साथ साथ ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस सर्विसेज जो है वो यहाँ पर क्या कह रही है, वो यहाँ पर पाँच सौ तेरह करोड़ से बढ़कर पाँच सौ चौहत्तर करोड़, वो थोड़ा सा यहाँ पर जो है आप कह सकते हैं कि दस परसेंट का ग्रो है, जहाँ पचास पचास परसेंट का और सौ परसेंट का यहाँ पर ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है फाउंड्री एंड फॉर्जिंग में और विंड टरबाइन में, तो वो यहाँ पर थोड़ा सा मेंटेनेंस का काम जो है वो दस परसेंट का ही ग्रो किया है, ठीक है। ये लेकिन ऐसा नहीं है कि ये नंबर से ही जो है वो सब कुछ है और बस आपका खेल ख़त्म हो गया। इस बात को आप समझिए कि कंपनी दिक्कत से बाहर निकली है और अब अच्छा खासा ग्रो करना स्टार्ट करेगी। ऑर्डर बुक अच्छी खासी हाथ में, थ्री पॉइंट थ्री गीगावाट कमज़ोर ये नंबर ये नंबर आपके सामने नहीं है। थ्री पॉइंट थ्री गीगावाट अगर आप कैपेसिटी का एक एक अनुमान पता करें कि कितना पैसा खर्च होगा तो आप दंग रह जाएंगे। अब बात ये आती है कि मायूस क्या किया है भैया, क्योंकि आपका जो है आपका मार्च दो हज़ार चौबीस का यहाँ पर नंबर आ चुके हैं, तो वो अब उसका ई पी एस जुड़ेगा, ये आपका नहीं जुड़ेगा, ठीक है ना। तो एक बड़ा यहाँ पर जो है अच्छा खासा नंबर आया था मार्च दो हज़ार तेईस में, जो कि अब यहाँ पर नहीं जुड़ता हुआ दिख रहा है। तो आपके जो बाकी के क्वार्टर का ई पी एस है वो अगर आप दो हज़ार चौबीस मार्च के ई पी एस से जोड़ेंगे तो आपको जो है पहले जैसा जो ई पी एस था, यानी कि पॉइंट फिफ्टी का जो ई पी एस आपका बन रहा था, सेम टू सेम आपको इसी क्वार्टर में इतना ही ई पी एस आपको देखने को मिल रहा है। तो यानी कि वैल्यूएशन कंफर्ट जो है वो आपको नहीं देखने को मिला है इस बार, यानी कि आपका जो पी रेशियो है उसमें कुछ भी चेंज नहीं आया। Ninety five point fifty five का जो इंडस्ट्री पी है उतने ही आसपास यहाँ पर जो है आपका पी रेशियो आपको देखने को मिल रहा है, उतना ही है ये क्यू फोर के बाद। तो कोई भी वैल्यूएशन कंफर्ट हमें देखने को नहीं मिला है, जो कि आगे थोड़ा सा अब चार महीने प्रॉब्लम करेगा, क्योंकि अगर यहाँ से स्टॉक बढ़ता है तो ये जो पी रेशियो है वो आपके इंडस्ट्री पी से काफ़ी ऊपर चला जाएगा। अब ऐसा जस्टिफाई करेगा या नहीं करेगा ये तो बात की बात है, वो तो मार्केट जाने। बट यहाँ पर जो है इस बार इस क्वार्टर में तो यहाँ पर कंफर्ट नहीं लगा, भले ही रेवेन्यू आपका जो ग्रो किया है, भले ही आपका जो है टोटल इनकम ग्रो करी है, बट आपका जो प्रॉफिटेबिलिटी ग्रो करनी चाहिए उस हिसाब से प्रॉफिटेबिलिटी ग्रो नहीं करी है।
तो यहाँ पर ये बात है। लेकिन हाँ, अगर नेक्स्ट क्वार्टर अच्छा लाते हैं डेफिनेटली यहाँ पर जो आपको ये चार क्वार्टर देखने को मिल रहे हैं वो काफ़ी साथ देते हुए नजर आएंगे नेक्स्ट क्वार्टर के, और आपको यहाँ पर एक बड़ा कंफर्ट आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर यहाँ पर जो है क्यू वन अच्छा निकल जाए, कहीं ना कहीं सुजलॉन को जो है वो आगे बढ़कर सोचने की ज़रूरत है, थोड़ा सा और सेगमेंट में एंटर करने की ज़रूरत है, जिस तरीके से सीमेंस काम करती है, क्योंकि यहाँ पर एक सीजनलिटी भी बताई जाती है कि आती है। तो ठीक है, उतना हम अंदर नहीं गए हैं कि सीजनलिटी भी पता कर लें या ये पता कर लें या वो पता कर लें, बट यहाँ पर हमें एक चीज़ समझ में आ रही है कि यहाँ पर और भी जो यहाँ पर, क्योंकि सुजलॉन सिर्फ और सिर्फ विंड टर्बाइन नहीं बनाता है, आप देखेंगे तो सुजलॉन के जनरेटर भी आते हैं जो कि बड़े बड़े जगह पर लगते हैं, जैसे कि टावर आप देख लेंगे, टेलीकॉम टावर है, वहाँ पर आपको जो जनरेटर देखने को मिलता है वहाँ पर आपको सुजलॉन का भी जनरेटर देखने को मिल जाएगा, आपको देखने को मिल जाए, आप देखिएगा कभी अगर आपको देखने को मिले तो। ये सारे प्रोडक्ट भी बनाता है, तो आगे और थोड़े से प्रोडक्ट अगर लेकर आएगा सुजलॉन तो आगे यहाँ पर जो है काफ़ी हेल्पफुल रहेगा इस कंपनी के लिए। तो ठीक है, मार्केट इसको पनिश करेगा या नहीं करेगा ये तो बात की बात है, बट इस वक्त आप कह सकते हैं कि एक इनलाइन नंबर ही रहे हैं, बहुत ज़्यादा यहाँ पर खुश नहीं कर पाया है। भले ही सेल्स गिर जाए लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ जाए एक बार तो ज़्यादा बेहतर रहता है। लेकिन ठीक है, आगे के लिए तो बढ़िया ही है। फिलहाल अगर आप देखें तो प्राइस टू बुक वैल्यू में आपका अठारह पॉइंट छह आठ टाइम चल रहा है आपका सीमेंस का। आप देखेंगे A B B India सत्ताईस पॉइंट नौ टाइम चल रहा है। आप देखेंगे सी जी पावर अगर आप देखेंगे तो बत्तीस पॉइंट तीन तीन टाइम चल रहा है। हैवेल्स इंडिया का काम दूसरा है भाई, उसके अंदर जाएंगे नहीं क्योंकि वो अलग प्रोडक्ट बनाते हैं। अगर आप देखेंगे तो सुजलॉन कितने में काम कर रहा है, अट्ठारह टाइम पर कर रहा है। थोड़ा तो वैल्यूएशन कंफर्ट आई ही होगा बुक वैल्यू के अंदर, लेकिन इतना बड़ा नहीं आया होगा कि यहाँ पर आप देखें कि आपको बड़ा यहाँ पर कंफर्ट देखने को मिल जाए। ठीक है, वो कैलकुलेट करना पड़ेगा, उसकी अलग मैथमेटिक दौड़ानी पड़ेगी, तो वो बात की बात है, हम उतना नहीं जाएंगे। लेकिन अभी तक यहाँ पर समझ में आ रहा है कि बॉस हाँ ठीक है, आपकी जो इंडस्ट्री प्लेयर्स हैं वो आपसे थोड़ा सा ऊपर काम कर रहे हैं क्योंकि वो बेहतर प्रदर्शन भी करे हैं। क्यू फोर नंबर आपको पता ही होगा, जो इनके स्टॉक्स में रैली बनी थी वो तो आपको याद ही होगा। एंड लास्ट तो यहाँ पर नाखुश कर दिया है मार्केट को suzlon energy ने। वैसे यहाँ पर क्या ही कर सकते हैं, अगर यहाँ पर थोड़ा सा और इंक्रीज होता, जैसे कि पॉइंट नाइनटीन है, थोड़ा सा और प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पर आ जाती तो ये थोड़ा सा यहाँ पर जो है इतना मायूस नहीं होता मार्केट, थोड़ा सा तो कंफर्ट जो है वो आ ही जाता वैल्यूएशन में। लेकिन खैर छोड़ देते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा और टाइम यहाँ पर देख लेते हैं, क्योंकि कंपनी की जो जो टोटल इनकम है एटलीस्ट वो वहाँ से एक अच्छे संकेत मिल रहे हैं। ठीक है, अब क्या है, थोड़े से संकेत भी यहाँ पर जो है इंडिकेटर्स जो है वो आपको देखने पड़ेंगे, इंडिकेशन क्या दे रहे हैं ये सारी चीज़ देखनी पड़ेंगी, वही आगे काम करेगा। बट सुजलॉन के अंदर इकतालीस लाख शेयर होल्डर्स हैं जो कि यहाँ पर कम नहीं है। तो आज सबकी नज़र होगी। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो है आपके सामने जो सुजलॉन के नंबर हैं वो इनलाइन है, कोई बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं आ चुके हैं कि बहुत ज़्यादा टूट जाए या बहुत ज़्यादा बिखर जाए स्टॉक।
हालांकि अब टेक्निकल पर आ जाते हैं कि टेक्निकल क्या कह रहे हैं। तो टेक्निकल भैया ये कह रहे हैं कि आपका पचास पॉइंट अस्सी का जो लेवल है वो क्रॉस होना मांगता है और वो आसानी से क्रॉस होगा नहीं, क्योंकि सेलिंग जो आई है वो ट्रेंड लाइन के आजू बाजू से आई है, जो कि मैं ऑलरेडी आपसे कह चुका हूँ। ये ट्रेंड लाइन आप ड्रॉ कर लीजिए। ट्रेंड लाइन बहुत सारे स्टॉक्स को फॉलो किया है इस बार, वाकई में बहुत सारे स्टॉक्स हैं जिसके ऊपर हम बात करते हैं। ट्रेंड लाइन मैं आपको बताता हूँ। तो ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लीजिए वन डे कैंडलस्टिक चार्ट पर, ईजिली आपको समझ में आ जाए कैसे करना है। एक लंबे टाइम से ये ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है, वो ट्रेंड लाइन जो है वो ब्रीच हो गई है। अब इस स्टॉक के अंदर अच्छा लेवल क्या होगा भैया, यहाँ पर आपका जो अच्छा लेवल होगा वो ऑलमोस्ट है फोर्टी फाइव फोर्टी फोर रुपये का। ये आपका सपोर्टिंग है, लेकिन अगर ये टूटता है तो वापस से यहाँ पे जो है डाउन चला जाएगा स्टॉक। हायर साइड जाने के लिए क्या है, पचास पॉइंट अस्सी के ऊपर टिक जाए तब ये यहाँ पर चलेगा। लेकिन क्या चल पाएगा इसका आंसर जो है वो मार्केट ही देगा, क्योंकि इनलाइन नंबर्स हैं। मार्केट यहाँ पर जो है बताएगा कि होना क्या है एक्चुअल में। क्या ऑर्डर बुक सुनकर खुश है तो वो कल का रवैया देखेगा, यानी कि मंडे का रवैया देखेगा सुजलॉन के अंदर क्या बैठता है। अदरवाइज ये अगर लेवल टूट जाता है पैंतालीस रुपये का, चवालीस रुपये का, तो आप ये समझिएगा कि ये कहीं ना कहीं चालीस रुपये जो है वो वापस मुड़ चुका है और वो एक रेंज ही में रहेगा। पचास रुपये से शायद पैंतीस रुपये एक रेंज रहेगी जिसके अंदर ये टहलता रह शायद। और अगर टहल नहीं टहलना है तो ये पचास रुपये अस्सी पैसे का लेवल क्रॉस करना है, जो कि ट्रेंड लाइन के ऊपर का लेवल है। और अगर ये क्रॉस हो जाता है, जो कि ईजिली क्रॉस नहीं होगा, क्रॉस अगर हो जाता है तो यहाँ पर एक थोड़ी सी तेज़ी हमें देखने को मिलेगी, एक यहाँ पर ये समझ सकते हैं। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। ये पचास रुपये अस्सी पैसे से सेलिंग भी वापस आएगी, ये भी ध्यान रखिएगा। तो आप क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कीजिएगा और अपनी वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।